नमस्कार दोस्तों घरेलू नुस्खे चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत हैं दोस्तों रोज की तरह आज मैं आपको कुछ नया बतानी जा रहा हूं कि आखिर आप काली हल्दी के नुस्खे से कैसे धनवान बन सकते हैं तो दोस्तों जीवन में बहुत सारी समस्यां होती हैं जैसे धन सम्मंदी समस्या या स्वास्ते सम्मंदी समस्या या कई और ऐसी दिकते होती हैं जिससे आदमी बहुत परशान रहता है या किसी को किसी के ओपर कोई ओपरी होती है या वशी करण होता है नेक प्रकार की बिमार पर वो अगर कमजोर है तो उसको बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है तो आज इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि आखिर वो धन्वान कैसे बन सकते हैं और कैसे माला माल हो सकते हैं इसी के लिए बात करेंगे कि आखिर इसके लिए क्या नुस्खे है तो दोस्तो काली मेंदी बहुत ही अपने आप में एक बहुत ही बहुत अच्छा नुस्खा है और इसको औशदी के रूप में प्रयोग किया जाता है वैसे तो पीली हल्दी दूर करने के लिए भी काम में ली जाती है और आज एक ये नुस्खा जो हम बताने जा रहे हैं कि काली हल्दी से कैसे आप धन्वान बन सकते हैं अपनी पैसे समंदी सभी समस्याओं को खतम कर सकते हैं और अपने आपको एक जीवन में खुशहाल जिन्दगी पा सकते हैं तो दोस्तो उसके लिए बात करेंगे कि आखिर करना क्या है आपको आपको काली हल्दी पिसी हुई लेनी है और काली हल्दी पिसी हुई लेकर आप आटा गूंद लें आटा गूंदने के बाद दो चुटकी काली हल्दी को उस आटे में डाल कर उपर से आटा लगा दें और आटे के बीच में ताकि वो लिपट जाए और ऐसा करने के बाद आप उसको किसी भी पेड़ के नीचे या अच्छा रहेगा कि आप अगर उसको पीपल के पेड़ के नीचे रखते हैं तो वो बहुत ही जल्दी असरकारक होगा और बहुत ही जल्दी आपको रिजल्ट लाएगा और आप फिर देखेंगे कि यह कारिये आपको सिर्फ एक बार करना है और कोशिश करें कि इस कारिये को आप शाम को पांच बजे के बाद वीरवार के दिन शाम को पांच बजे के बाद करें तो अच्छा रहेगा और उसके बाद आप इसको रख जब रखेंगे तो इस आटे को अपने उपर से साथ बार घुमा कर आप उसको पेड के नीचे रखने और वापिस घर पर आ जाएं तो फिर देखें आप कैसे थोड़े ही दिन में माला माल हो जाएंगे और आपकी जो धन समपदा जो पैसे की प्रॉबलम है वो सौल्व हो जाएगी और आपके पास पैसा आना शिरु हो जाएगा तो दोस्तो ये था आज हल्दी काली हल्दी का टोटका जिससे आप धन्वान बन सकते हैं और अपनी प्रेशानियों को हल कर सकते हैं ऐसे ही मैं और टोटके कल फिर्म बे लेकर आऊंगा नुस्खे लेकर आऊंगा तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू